हेलो प्यारे बच्चो आज मैं आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेकर आई हूँ इसमें हम सीखेंगे या अक्षर से खतम होने वाले शब्द आप जादा तर देखते होंगे कि हम स्टार्टिंग का अक्षर देखते हैं कि जैसे आज शब्द से शुरू होने वाले शब देखे या मा से या का से लेकिन इसमें इस वीडियो में हम देखेंगे ऐसे शब्दों को हम पढ़ेंगे और ऐसे शब्दों को हम लिखने का अभ्यास करेंगे जो की या पर खतम होते हैं कई बच्चों ने मुझे ऐसा बोला है कि उन्हें ऐसी शब्दों में कठनाई आती ह जो यापे खतम होते हैं उनी के कहने पर मैंने यह वीडियो बनाई है आगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब तो चलिए शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को तो पहला हमारा जो अक्षर है वो है अना गम्य है अ ना ग अधम और य अना गम्य है दूसरा हमारा है अ निर्ण है अ निर्ण है ठीक है तीसरा हमारा शब्द है अनुकर्णी है अनुकर्णी है उसके बाद अगला हम लिखेंगे कस्ट साध्य कस्ट साध्य उपमे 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 कर्म धार्य कर्म धार्य अगला हमारा है विद्याल्य विद्द देखें जिस भी अक्षर के नीचे यह हलंत आ जाता है उस अक्षर को हम आधा मतलब मानते हैं आधा विद्याल्य ठीक है विद्याल्य ठीक है विद्याल्य ठीक है अगला हमारा है विद्याल्य ठीक है विद्याल्य ठीक है ते जिस भी अक्षर जो हैं यह पर खतम हो रहे हैं और यह पर खतम होने वाले अक्षर में यह का तो उचारण होगा ही अगला हमारा है विशय इसके बाद नेक्स्ट हम लिखेंगे ग्या नेंद्रिय ऐसे ही अगला हमारा है विनय विनय इसके बाद हम लिखेंगे वाच्य व आधच्य और य वाच्य सामान्य सामा आधन और य सामान्य नेक्स्ट हमारा है कार्य ठीक है मैं थोड़ा सा इसको ऐसे कर लेती हूँ ताकि मैं और शब्द आपको लिख कर दिखा सको ठीक है सामान्य के बाद हमने लिखा था कार्य अब अगला हमारा है अंतर रास्ट्रिय अन न की बिंदी तर जो है मारा ये आगया अंतर रास्ट्रिय ठीक है अगला हमारा है रास्ट्रिय अगला हमारा शब्द है योग्य ठीक है नेक्स्ट हम लिखेंगे प्र क्रिय या प्रक्रिय अगला हमारा है भाग्य भाग्य शिश्य शिश्य अगला हमारा है उद्देश्य देखे दा दा के नीचे हलंद फिर एक और दा दा के उपर एकी मात्रा आदाश्य और य उद्देश्य ठीक है अनिश्चे अनिश्चे अगला हमारा है पूजनिय पूजनिय ठीक है प्रिय प्रिय अगला हमारा है प्रिय के बाद हम लिखेंगे ग्या तव्वे तव्वे ठीक है ग्या तव्वे अदुवितिय अदुवितिय ठीक है सत्य जोतिर में जो ती र उपर वालाएगा म य जोतिर में ठीक है शूनिय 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 नेक्स्ट हमारा है पुस्त काल्ले पुस्त काल्ले इसके बाद हम लिखेंगे स्वास्थे नेक्स्ट हमारा है भविश्य भविश्य ठीक है इसके बाद विक्रे विक्रे क्रे माने वैसे बेचना होता है क्रे माने खरीदना त्रितिया त्रितिया ठीक है नी सहाए नी हाँ ये बड़ा खाली की मात्रा है जिसको हम विसरगे बोलते हैं नी सहाए शत्रिय शत्रिय अभाज्य अभाज्य ठीक है मैं इसको थोड़ा सा और उपर कर लेती हूं अब इसके बाद हम लिखेंगे अभाज्य के बाद असाध्य अ सा आदध और य असाध्य ठीक है साहित्य साहित्य मनुष्य मनुष्य इसके बाद हम लिखेंगे अन्याय अ आधन पूरा य अकडंड़ और फिर य अन्याय इसके बाद लिखेंगे अपाठ्य अयोग्य तो आपने देखा कि इस वीडियो में हमने कुछ ऐसे शब्दों को लिखना और पढ़ना सीखा जिसके अंदर ये शब्द जो है या पे खतम होते हैं तो अगर आपको इससे कुछ help मिले देखें या अकशर पे खतम होने वाले शब्दों का कोई रूल नहीं होता कि इनको किस तरीके से पढ़ा जाता है ये जब हम हिंदी का उचारण करते हैं हम अकशरों को पढ़ना सीखते हैं तो जिनके लास्ट में या आता है तो वो शब्दी भी इनके साथ ही होते हैं तो अगर आपको इस वीडियो से कुछ लाब हो आपको कुछ benefit मिले तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर बाइ